तो पिछले एपिसोड में सर्कुलेशन पावर के यूज करने की वजह से सार की पावर उसके कंट्रोल से बाहर हो गई थी, लेकिन अब उसे बचाने के लिए हाओचेन भी वहां पर आ गया था। इसके बाद हम देखते हैं कि हाओचेन उसे ऐसे कंडीशन में देख काफी उदास हो जाता है और फिर उससे कहने लगता है कि इसमें केवल मेरी ही गलती है, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर लेट से नहीं आया होता तो फिर तुम्हारे साथ में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ होता। लेकिन असल में इसके बाद भी शायर हाओचेन को इसके लिए बिल्कुल भी ब्लेम नहीं करती और उसे इशारा करते हुए कहती है कि इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है। लेकिन तभी इतने बुरे तरीके से जख्मी होने के वजह से सार अचानक से बेहोश हो जाती है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि एक डीमन अपने स्पीयर का यूज करके इसके ऊपर अटैक कर देता है, लेकिन यह देखते ही हाओचेन ने इसे बिल्कुल सही समय पर रोक लिया था और इस तरह से वो डीमन अपने अटैक से इनका कुछ नहीं कर पाता। तभी इसे देख लिसिन भी सार की मदद करने के लिए यहाँ पर आ जाती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि सार को ऐसे कंडीशन में देख हाओचेन इस बात से काफी उदास हो गया था और फिर उससे कहता है कि सार तुम इसके बारे में चिंता ना करो, क्योंकि आज इन डीमन ने जितना तुम्हें दर्द दिया है मैं उसे हजार गुना करके इनको वापस करूंगा। अब इस तरह से हाओचेन इन डीमन के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा हो गया होता है और फिर वो तुरंत इनके ऊपर अटैक करना भी शुरू कर देता है। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि यहाँ पर और भी डीमन आ गए थे, जिसे देख वे सभी और भी ज्यादा परेशान हो जाते हैं और अब उन्हें समझ में नहीं आता कि इसके बारे में उन्हें क्या करना चाहिए। लेकिन तभी हम देखते हैं कि हाओचेन इनका भी सामना करने के लिए रेडी हो गया था और फिर इसके लिए वो हाओयू को भी रेडी कर लेता है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब वे डीमन भी इसके ऊपर अटैक करने के लिए पूरी तरह से रेडी हो गए होते हैं, जिसे देख लिसिन हाओचेन से कहती है कि तुम इसके बारे में पूरी तरह से केयरफुल रहना, क्योंकि वे अपने डेथ ऑफर का यूज करके और भी ज्यादा पावरफुल हो रहे हैं। लेकिन इस पर हाओचेन उससे कहता है कि मुझे अब किसी भी चीज के बारे में कोई चिंता नहीं है, क्योंकि अब ये सभी तो मेरे ही हाथों से मरेंगे। अब इतनी बात कहने के तुरंत बाद वो डीमन के ऊपर अटैक करना शुरू कर देता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि वे डीमन भी इसका सामना करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन असल में इस वक्त हाओचेन इनके ऊपर बहुत ही गुस्से में अटैक कर रहा था, जिसके वजह से वे इसके पावर के सामने कुछ भी नहीं कर पा रहे थे और इस तरह से हाओचेन इनको बहुत ही आसानी से मार रहा था। अब इसी के साथ हम देखते हैं कि हाओचेन को शायर के बारे में याद भी आने लगता है, जिसके बारे में सोचकर वो और भी ज्यादा परेशान होने लगा था, क्योंकि हाओचेन ने उससे प्रॉमिस किया था कि वो उसे प्रोटेक्ट करेगा, लेकिन असल में वो आज उसे प्रोटेक्ट करने में फेल हो गया और इसी वजह से हम देखते हैं कि इसके बारे में सोचकर उसे और भी ज्यादा गुस्सा आ रहा होता है। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि वे डीमन भी फिर से इसके ऊपर अटैक करने की कोशिश करने लगे थे, लेकिन असल में अब गुस्सा होने की वजह से इसकी आंखें बिल्कुल लाल हो जाती हैं और इसे देख ऐसा लग रहा था कि इसके अंदर कोई डीमन वाली पावर एक्टिवेट हो गई है। अब इस तरह से हम देखते हैं कि वो इस पावर के साथ डीमन के ऊपर और भी खतरनाक तरीके से अटैक करने लगा था, जिसके वजह से डीमन का ग्रुप अब इसके पावर के सामने कुछ भी नहीं कर पा रहा होता और इस तरह से हाओचेन इन सभी को बहुत ही आसानी से मारने लगता है।
लेकिन वहीं अब इसके ऐसे पावर को देख डीमन भी इस बात से पूरी तरह से हैरान हो गए होते हैं और फिर वो कहने लगते हैं कि इसके पास में तो डीमन की पावर है और इसीलिए कहीं ऐसा तो नहीं कि वह भी कोई डीमन है। लेकिन असल में अब इनको इसके बारे में सोचने का कोई भी चांस नहीं मिल पाता और तभी हम देखते हैं कि हाओचेन अपने इस पावर का यूज करके इन सभी को मार गिराता है। लेकिन अब इस पावर के वजह से हाओचेन के अंदर बहुत सारे चेंजेस भी आ गए थे, क्योंकि अब उसे यहाँ की सारी चीजें ब्लैक एंड व्हाइट में दिखाई देने लगी थी। वहीं दूसरी तरफ खुद हाओचेन के साथी भी इस बात से पूरी तरह से हैरान हो गए होते हैं और उन्हें भी समझ में नहीं आ रहा होता कि अचानक से हाओचेन को क्या हो गया। तभी इसी बीच हम देखते हैं कि यहाँ पर बचा हुआ डीमन अपने मरे हुए साथियों के वजह से और भी ज्यादा गुस्सा हो गया होता है और फिर इसीलिए वो अपने पावर को इंक्रीज करके हाओचेन के ऊपर अटैक करने के लिए आ जाता है। लेकिन अब यह देख हाओचेन ने भी अपने मिरेकल स्वॉर्ड के दोनों पावर को एक साथ में यूज कर लिया था, जिसके वजह से इस पावर के सामने वो डीमन भी कुछ नहीं कर पाता और इस तरह से हाओचेन इसे पकड़कर बहुत ही बुरे तरीके से जमीन के ऊपर पटकने लगता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि वो डीमन इसके सामने फड़फड़ाना बंद नहीं करता और फिर उससे कहने लगता है कि तुमने ऐसा करके बहुत बड़ी गलती कर दी है और हम इसके लिए तुम्हारे टुकड़े कर देंगे। लेकिन इस पर हाओचेन भी गुस्से में उससे कहता है कि क्या तुमने नहीं सुना कि मैंने तुमसे क्या कहा था, क्योंकि आज तुम लोगों के वजह से शायर को जितना दर्द हुआ है मैं उसका हजार गुना करके तुम्हें वापस करूंगा। अब इस तरह से हम देखते हैं कि हाओचेन अपने पावर का यूज करके इसे भी मार देता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि इसके ऐसे रूप को देख खुद इसके साथ ही भी इस बात से पूरी तरह हैरान हो गए होते हैं, क्योंकि असल में हाओचेन का बिहेवियर पहले से पूरी तरह से चेंज हो गया था और इस समय वो बिल्कुल कोई दूसरा इंसान लग रहा होता है। लेकिन तभी इसी बीच हम देखते हैं कि हाओ यू जैसे ही इसके पास में आता है, हाओचेन इसके तुरंत बाद ही फिर से नॉर्मल हो जाता है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि लिन सिन किसी बात की वजह से परेशान लग रहा होता है और ऐसा लग रहा था कि वो किसी बात से अपने ऊपर ही गुस्सा है। वहीं लिसिन भी सोचने लगती है कि हाओचेन के बाहर आते ही हाउलिंग के का आवाज भी पूरी तरह से रुक गया। इसके अलावा ऐसा लगता है कि डीमन भी कुछ देर के लिए यहाँ पर नहीं आएंगे। लेकिन शायर अपने सर्कुलेशन पावर के यूज करने के वजह से डीप स्लीप में चली गई है और इसीलिए किसी को नहीं पता कि आखिरकार वो फिर से कब होश में आएगी। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि इनके सभी टीम मेंबर भी बहुत ही बुरे तरीके से इंजर्ड हो गए होते हैं, जिसके वजह से अब इनके पास में यहाँ से वापस लौटने का पावर भी नहीं होता और इसीलिए लिसिन को ऐसा लग रहा था कि वे सब यहाँ पर बुरी तरीके से फंस गए हैं। लेकिन तभी इसी वक्त लिसिन गुस्से में लिनसिन के पास आती है और फिर उससे पूछने लगती है कि क्या तुम इसके बारे में मुझे कोई एक्सप्लेनेशन दोगे। इसके बाद हम देखते हैं कि उसने गुस्से में इसे थप्पड़ भी मार दिया था और फिर उससे कहने लगती है कि पिछले बैटल में हम सभी तो बहुत ही बुरे तरीके से थक गए थे। इसके अलावा शायर भी अपने सर्कुलेशन पावर के यूज करने की वजह से बेहोश हो गई। लेकिन मैं जानना चाहती हूँ कि जब हमारे कैप्टन ने अपने पावर का यूज करके डीमन लीडर को कैद कर लिया था, तब उसके बाद तुमने उस पर अपने अटैक मैजिक का यूज क्यों नहीं किया, और क्या तुम असल में उसके ऊपर अपने बेसिक फायरबॉल टेक्निक का यूज करके भी अटैक नहीं कर सकते थे। इसके बाद वो उससे कहने लगती है कि अगर हाओचेन यहाँ पर नहीं आया होता तो क्या तुम्हें लगता है कि हम यहाँ पर सरवाइव कर पाए होते।
इसी के साथ वो उससे पूछती है कि तुम केवल अपने सील्ड का ही यूज क्यों कर रहे थे और तुमने अपने किसी भी अटैक मैजिक का यूज क्यों नहीं किया। लेकिन तभी हानियू इसके पास आकर इसे शांत हो जाने के लिए कहता है, क्योंकि अगर इस बार इसमें लिन सिन ने अपने एलेक्सिर का यूज नहीं किया होता तो वे इतने देर तक यहाँ पर डीमन को नहीं रोक पाए होते। इसके बाद वो इनसे कहता है कि लिन सिन का हमारे टीम में उसका पोजीशन है और इसीलिए मैं नहीं चाहता कि तुम में से कोई भी इसके बारे में बात करे। लेकिन अब इसकी ऐसी बात सुनकर इसमें से दूसरा लड़का कहता है कि तुम किस पोजीशन के बारे में बात कर रहे हो और क्या अटैक करना मैजिशियन का ड्यूटी नहीं होता। फिर वो आगे इनसे कहता है कि हमारा कैप्टन तो असल में हीलर है, लेकिन इसके बाद भी उसने डीमन क्लैन को रोकने के लिए अपने तरफ से पूरा कोशिश किया और इसीलिए मैं जानना चाहता हूँ कि आखिरकार लिन सिन के बारे में क्या है और क्या सच में वो डीमन हंटिंग टीम को ज्वाइन करने के लिए काबिल है। तभी उसका कैप्टन भी कहने लगता है कि लिन सिन तो असल में एक्सप्लोजन फायर का बहुत ही अच्छा मैजिशियन है, लेकिन क्या वो अटैक करने के बेसिक स्किल के बारे में भी नहीं जानता और इसीलिए हम इसके बारे में इसके असली रीजन को जानना चाहते हैं। तब इसकी ऐसी बात सुनकर हानियू से कहता है कि मैं तुम्हारे बातों को बहुत ही अच्छे से समझ रहा हूँ, लेकिन अगर वो इसके बारे में बात नहीं करना चाहता तो हम भी उससे इसके बारे में नहीं पूछना चाहते, क्योंकि हमें अपने पार्टनर के ऊपर पूरा यकीन है और इसी तरह से आने वाले समय में ही ऐसा ही रहेगा। लेकिन इस पर लिसिन उससे कहती है कि अगर हाओचेन ने किसी दिन अपने एनिमी को नहीं हरा पाया तो आखिरकार उस समय वो इसके बारे में क्या करेगा। लेकिन अब इसी के साथ हम देखते हैं कि लिसिन इसके ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा भी होने लगती है और फिर वो उससे कहती है कि क्या तुम उसके बारे में भूल गए कि हाओचेन ने तुम्हें किस तरह से अपनी टीम को ज्वाइन कराने के लिए चूज किया था, क्योंकि असल में इसके लिए तो हाओचेन को बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ी थी, लेकिन क्या तुम केवल इसी तरीके से इसके बदले पे करना चाहते हो। जिसके बाद हम देखते हैं कि इसके बारे में सुनकर लिनसिन भी इस बात से काफी उदास हो गया होता है। लेकिन इसके बाद भी हम देखते हैं कि लिसिन का गुस्सा अभी शांत नहीं हुआ था और फिर वो लिनसिन से कहने लगती है कि अगर इसी तरह से चलता रहा तो एक दिन तुम्हारे वजह से सभी लोग जरूर ही मारे जाएंगे। इसी के साथ वो उससे कहती है कि आखिरकार कब तक तुम दूसरों के पीछे छुपे रहोगे। लेकिन अब इस पर लिनसिन भी गुस्से में कहता है कि अगर तुम इसके बारे में जानना ही चाहते हो तो मैं इसके बारे में तुम्हें जरूर बताऊंगा। और फिर कहता है कि ये बात सही है कि मैं अपने अटैक मैजिक का यूज नहीं कर सकता, लेकिन असल में मैंने कभी भी नहीं सोचा है कि मैं अपने टीममेट्स को मरने दूंगा, बल्कि असल में मुझे तो अटैक मैजिक को यूज करने से डर लगता है। इसके बाद वो इनसे बताने लगता है कि उसके फादर उस समय के एक जीनियस मैजिशियन थे जिन्होंने कि अपना पूरा लाइफ पावरफुल अटैक मैजिक को स्टडी करने में लगा दिया और असल में उनके पास में तो ऐसा मैजिक था कि डीमन उनका सामना करने से भी डरते थे और इस तरह से वह पूरे मैजिक पैलेस में सबसे पावरफुल मैजिशियन बन गए। फिर उसके बाद से उनको मैजिक पैलेस का नया मास्टर भी बना दिया गया, जिसके वजह से मेरे फादर के एम्बिशन और भी ज्यादा बड़े हो गए और वे फायर के सुप्रीम सीक्रेट टेक्निक को डेवलप करने के बारे में सोचने लगे। लेकिन असल में उन्होंने ऐसा करके बहुत बड़ा मिस्टेक कर दिया, क्योंकि ऐसा करने के लिए जब वो फायर एलिमेंट को कंप्रेस करने की कोशिश कर रहे थे तब इसके वजह से वो fire energy out of control हो गई, जिसके बारे में पता चलने पर मेरी मॉम तुरंत उनको बचाने के लिए वहां पर गई।
लेकिन आखिरकार उस समय मैं अपने फादर को भी नहीं देख पाया, क्योंकि उस एक्सप्लोजन के वजह से वे उसमें तुरंत ही मारे गए और फिर मेरी मॉम ने मुझे बचाने के लिए खुद को भी उसमें सेक्रीफाइस कर दिया। तो अब इसका अगला पार्ट भी कुछ देर में अपलोड हो जाएगा। लेकिन अगर आपको एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना।